नमस्कार साथियों आपका स्वागत है आपके चैनल स्टडी आइंस्टीन में आज हम स्टील इस्ट्रक्चर्स ड्राइंग का सलेबस डिसकसन करेंगे फुल डिसकसन होगा अगर आप लोग कोई से हल्प मिलती है तो फीड़बेक जरूर दीजेगा हम स्टील इस्ट्रक्चर की पूरी ड्राइंग पढ़ाएंगे आप लोग को पहला चैप्टर है रूप ट्रस रूप ट्रस में हमको सिर्फ एक ट्रस बनानी है यह देखिए आपकी फिंक ट्रस है फिंक रूफ ट्रस है यह पूरी इसको टाई भी मेलते हैं यह राफ्टर है आपका और यहां से जॉइंट से मेंबर लगे हुए है इस्टरट और यहां पे देखिए यह सीट है फूल डेटेल है इसमें यहां पे परनेल देखिए अलग से काटके दिखाएगा है सेक्षन तो इस ट्राइब से आपको बनानी है इसको भी आप लोग बना सकते हैं अलग अलग इस्पान के लिए आप लोग को बनाने के लिए आएगा एकजाम में तो इसको पूरा ध्यान से आप लोग देखिएगा बनाने कोशिस करेगा हम बनवाएंगे चैप्टर नमबर टू है कॉलम एंड कॉलम बेस ड्राइंग आप इस्प्लाइस ऑफ स्टील इसमें देखना है आप लोग को बनाना पड़ेगा यह और उसके बाद स्लैब बेस गजेटेड बेस और जो उर्धवाधर मेंबर होगा उसको जोड़ने के लिए स्प्लाइसेज का यूच होता है तो यह देखें वेल्डेड स्प्लाइसेज जोइंट दिखाये गया है यहां पे रिवेट स्प्लाइसेज जोइंट दिखाये गया है कॉलम स्प्लाइसेज है यहां पे देखिए इ तो कि यही आप लोग को बनाना है प्रोटेटिल में, इस्टील में भी पढ़ाया जाएगा, देखें, इस स्लैब बैस है, जब कॉलम को जिस चीज पर रखा जाता है, उस स्लैब बैस होता है, यह फिर जमीन पर लोग ट्रांसफर कर देगा, स्वाइल को दे देगा, इसका फ्रंट व्यू देखें, इस ट्राइब से दिखेंगा, और जो टॉप व्यू है, इस ट्राइब से दिखेंगा, तो यही एकजामे बनाने के लिए आप लोग को आता है, उसके बाद है, ग्रिलेज फांडेशन, यह देखेंगे, उसका जो 3D फिगर वो मैंने दिखाया है, यहाँ पर देखेंगे, इसका सेक्शन दिखाया गया है, फ्रंट से, और यह टॉप से, तो यह आप लोग को बनाना है, फुल डिटेल, हम एज जे ओवर व्यू दे दे रहे हैं, इतना ही है आप लोग के सलेवस में, मगर अलग-अलग डाइमेंशन में वो आ सकता है, दीसरा चेक्टर है, कॉलम बीम कनेक्शन, इसमें बीम-2-ilim कनेक्शन देखना है, और बीम-2-calling देखना है, बीम-2-calling डेखना है, इसमें देख़िए, बीम-2- Given जब जुड़ती है, तो इस टायप से जुड़ती है, ठीडी-ठीगर भी हम आप लोग को बना के दिखाएं और कॉलम और बीम से ऐसे कनेक्शन होता है तो इसका साइड विव है और ये फ्रंट विव है इसी तरह ये भी फ्रंट विव है ये साइड विव है चौथा चेप्टर होगा आप प्लेट गर्डिर, प्लेट गर्डिर में हम पूरी डेटेल के साथ stiffness दिखाएंगे, फ्लें जेंगल, कवर प्लेट, वडव, ठीक है, यह सारी चीजिए दिखाएंगे, तो यह देखिये हैं पूरा, यह प्लेट गर्डिर है, यह प्लेटों से मिला के आई सेक्षन हम बनाते हैं क्योंकि हमारे इंडरस्टी में एक फिक्स डाइमेंशन का ही आई सेक्षन मिलता है इसलिए प्लेट गर्डर का यूज करना पड़ता है जब अधिक लोड आ रहा होता है तो यह फूल डिटेल के साथ आप लोग को बनाना है इसका देखिए यह वर्टिकल सेक्षन है यह देखिए फ्रंट से लिया गया है और यह आईसोमेट्रिक व्यू दिखाए गया है तो पूरा सेक्षन काट के आप लोग को पूरा दिखाना पड़ेगा कि कहाँ पे किते रिवेट लग रहा है साथ व्यू से कैसा दिख रहा है तो पूरी डिटेलिंग देनी पड़ती है ट्रॉइंग में तो उसी इसाब से वर्कर जो है वहाँ पे रिवेटिंग करते हैं बोल्टिंग करते हैं आखरी चैप्टर आप लोग का होगा सीड बनानी रहेगी कैट पे साथ व्यूर पे एक सीड बनानी रहेगी आप लोग को वन सीड सिर्फ वन सीड ठीक है तो आटो कैट पे वी वर्क करना है आप लोग को इस तरह से आप लोग के पांच चैप्टर है फिर से ओबर वीडिखा देता हूं में डस है टस बनानी है उसमें फिंक ट्रस है दूसरा है आपका कॉलम एंड कॉलम बेस तो जिसमें सबसे पहले स्फ्लाइस देखनी है जो बेम्बर उनको जोडने के लिए लिगना है मतलब सलैप बेस देखना है उसके बाद गिलेज लग जाएगी तो गजट प्लेट जब यूज होगी तो यहां पर गजट प्लेट गजटड बेस हो जाएगा भू ठीक है फिर देखिए यह beam to beam connection है column to column और beam connection है उसके बाद आप लोग का यह आप खोजागा plate girder इस type से फिर उसके बाद एक seat बारा नहीं है total आप लोग को इतना पढ़ना है ठीक है तो इस तरह से आपका steel structure drawing पुरा complete करेंगे हम support करिए share करिए वीडियो को subscribe करिए हम आगे इसको पुरे detail में पढ़ाएंगे